टीम इंडिया का एक ऐसा खिलाड़ी जिसने अपने प्रदर्शन से टीम इंडिया के टेस्ट टीम में काफी समय बाद वापसी किया है, जिसके बाद बाद इस खिलाड़ी को लेकर फैंस की तरफ से उम्मीदें काफी बढ़ गई है। वहीं इस खिलाड़ी ने जिस तरह से पिछले कुछ दिनों में अपने बल्ले से प्रदर्शन किया, उसको देखकर टीम इंडिया के पूर्व खिलाड़ी से लेकर फैंस अभी हैरान हैं। टीम इंडिया का ये खिलाड़ी जिस प्रकार प्रदर्शन कर रहा है, उससे ये प्रतीत हो रहा है कि यदि ये खिलाड़ी भारतीय टीम के वनडे स्क्वाड में आ गए तो रोहित शर्मा खुद इनको टीम की कप्तानी सौंप दें। टीम इंडिया के लिए एक समय में पालनहार बने रहने के वाले खिलाड़ी अजिंक्य रहाणे एकाएक टीम इंडिया से बाहर चले गए और काफी समय तक उन्हें टीम इंडिया को मौका नहीं दिया गया। टीम इंडिया में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में तहलका मचाने वाले खिलाड़ी जब टेस्ट, वनडे और टेस्ट से बाहर होने के बाद फैंस को लगा कि अब ये टीम इंडिया में वापसी नहीं कर पाएंगे, लेकिन आईपीएल में उनके प्रदर्शन ने रहाणे के लिए टीम इंडिया के द्वार खोल दिए। बीसीसीआई द्वारा दिए गए इस जिम्मेदारी को भी रहाणे ने काफी अच्छे से निभाया। डब्ल्यूटीसी के फाइनल में जहां सभी खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के सामने खेल नहीं पा रहे थे, वहीं इस खिलाड़ी भारतीय टीम को खेल में बनाए रखा। हालांकि डब्ल्यूटीसी में टीम इंडिया को मिली हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान को बदलने तक की मांग की जा रही थी। ऐसे में रोहित शर्मा अजिंक्य रहाणे के शानदार प्रदर्शन और पहले के कप्तानी के अनुभव को देखते हुए टीम की कप्तानी कुछ मौके के लिए उन्हें सौंप सकते हैं। जहां टीम इंडिया रोहित शर्मा के कप्तानी में जीता हुआ मैच हार रहे हैं, वहीं रहाणे ने ऐसे मैच में जीत दिलवाई जहां टीम इंडिया के जीतने के उम्मीद एक प्रतिशत भी नहीं थी। ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर जब टीम इंडिया के कई अहम खिलाड़ी या तो चोटल थे या किसी कारण से टीम से दूर जा चुके थे, उस मौके पर अजिंक्य रहाणे ने टीम इंडिया को जीत दिलवाई। जी हां, हम बात कर रहे गाबा टेस्ट की, जहां अजिंक्य रहाणे ने नेट बॉलर से गेंदबाजी कराकर टीम इंडिया को उस मैदान पर जीत दिलवाई थी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को आज तक उस पिच पर किसी ने नहीं हराया था। अजिंक्य रहाणे को आप कैसा खिलाड़ी मानते हैं, मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा।